केंद्र सरकार के जनकल्यानकारी योजनाओं के चलते ग्रामीन छित्रों में आधारवुद सुविधाओं में विस्तार हुआ है सीकर जिरे के कटराथल पंचायत में स्वच भारत अभियान का असर देखने को मिला है पेश है एक रिपोर्ट सीकर के पिपराली पंचाय समेती की कटराथल ग्राम पंचायत स्वच भारत अभियान के तहट खुले में शोच मुख की गई है लाभारतियों का कहना है कि जहां उन्हें विशेश कर महिलाओं को खुले में शोच जाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता था अब इस समस्या से निजात मिल गई है के लिए बहुत है तो सारवजनिक सोचाले के लिए सांती देवी सरपंच ने दुरंत प्रस्ताव रखकर सारवजनिक सोचाले मैन स्टेंट पर अबनवाए टॉलेट से सोई फाइदा है और और तुंके लिए फाइदा है है और चीज़ का फाइदा है समसे ज़्यादा दो और के लिए फैदा हुआ है और वाकी एस वार था इसमें टोलेट के लिए बहुत बढ़िया सुजदा है इसको पहले हमारे गड़ पर सोचाली नहीं था हम भार जाया करते थे अब सबस्ट बारत भी आनके थे बार्मेंट से में पैसे मिलें से में सोचाली बनाया मार जाने की सोचाली नहीं था लेकिन प्रदानमंत्री आवाशियोजना के तहते और सबस्ट बारत अभियान के तहते यहां पर सोचाली बनवाया गया गया गाओं के अंदर पहले नालिया नहीं थी लेकिन सुरपंजी के नेतरतों में प्रतेक मोले के अंदर गली के अंदर नालिया बन पंचायत ने सवच भारत मिशन अभियान की मुहिम को आगे बढ़ाते हुए बस सिटेंट पर भी सार्वजनिक शोचलय का निर्मान करवाया है। वहीं गंदे पाने की निकासी के लिए नाले का भी निर्मान करवाया गया है। इस्थानी लोगों ने सार्वजनिक शोचलय निर्मान की सराहना की है। लिवारों के पास शोचलय नहीं है, शोचलय भी नहीं है, उनका सर्वजनिक शोचलय के लाते जाता है। एक नाले का एक डेम चला जाता है और दूसरे नाले का ताकि यहां पर सब कुछ करता है। स्वच्च भारत मिशन ने लोगों में स्वच्चता के प्रती जागरुपता बढ़ाई है। दूरदर्शन समाचार के लिए सीकर से सुनिल पार्भुवाल की रिपोर्ट है।